Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है ये sociology के क्वेश्चन पेपर को लेकर के है, वो भी objective question paper, ठीक है। ये क्वेश्चन पेपर आपका राजा महेंद्र प्रताप सिंह जो विश्वविद्यालय है, स्टेट यूनिवर्सिटी, उसके लिए है, यानी कि उसका पेपर है और मैं सॉल्व करवाने जा रहा हूँ। ये objective question paper है, ठीक है। इससे पहले कल आपने देखा होगा वो आपका सुहेलदेव यूनिवर्सिटी का पेपर था, ठीक है, और वो लिखित पेपर था, ओके, थर्ड सेमेस्टर का। तो आपके लिखित वाला भी क्वेश्चन पेपर मैंने डाल दिया है कल, और आज ये ऑब्जेक्टिव भी हो रहा, तो इसकी आंसर की एक प्रकार से मैं देने का प्रयास करूँगा। जिस भी क्वेश्चन पेपर के ऊपर आपको आंसर की लिखा हुआ मिलेगा उसका मतलब है कि वह objective question paper है, ठीक है। तो इस विश्वविद्यालय का परीक्षा ऑब्जेक्टिव हो रही है, इसके कई सारे पेपर मैंने सॉल्व करवा दिए हैं। ये sociology का पेपर भी हमारे पास आया है, तो उसी श्रृंखला में मैं इसको सॉल्व करवाने का प्रयास करता हूँ। इससे पहले पॉलिटिकल साइंस का सॉल्व करवा दिया है, human values and environmental studies जो आपका अनिवार्य प्रश्न पत्र यानी को करिकुलर होता है उसको भी मैंने सॉल्व करवा दिया है, और हिंदी साहित्य का भी सॉल्व करवा दिया है, तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। हर सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट मैंने अलग अलग बना रखी है, तो आप आसानी से हर एक सब्जेक्ट के मॉडल पेपर और क्वेश्चंस पेपर को देख सकते हैं और आसानी से अपनी परीक्षा में उत्तीर्ण हो सकते हैं। ओके, चलें, ba third Semester का यह क्वेश्चन पेपर है, आप देख सकते हो, ठीक है। ba third Semester examination 2022-23 sociology का पेपर है, social change and social movements ये आपके पेपर का नाम है, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपको टाइम जो दिया गया है वो डेढ़ घंटे का दिया गया था, मैक्सिमम मार्क्स आपके 75 थे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न पूछे जाने मतलब गए थे और 75 प्रश्न आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन पेपर में आपको दिखाई पड़ेंगे, जिनमें से केवल आपको 50 प्रश्न ही करने हैं, ठीक है। अगर उससे ज़्यादा आप कर दोगे तो शुरुआत के केवल 50 प्रश्नों का ही मूल्यांकन होगा, उसके बाद में नहीं देखा जाएगा। तो आप ऐसा करें कि केवल 50 प्रश्नों को छांट करके उसके उत्तर को आपको दें। आइए मैं देखने का प्रयास करता हूँ। मेरी तबीयत थोड़ी सी डाउन है इस समय, इसीलिए मैं थोड़ा तीव्र गति से और तेज़ नहीं बोल पा रहा हूँ, मैं धीरे-धीरे बोल पा रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग माफ़ कीजिएगा उसके लिए, लेकिन आपका पेपर सॉल्व करवाना ज़रूरी था। आप लोग लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर जी जल्दी सॉल्व करवा दीजिए इसको। देखिए अंग्रेजी और हिंदी दोनों में आपका पेपर लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन मैं सहजता हिंदी में महसूस करूँगा, इसीलिए मैं ज़्यादा हिंदी में पढ़ने का प्रयास करूँगा। ज़्यादा क्या, लगभग मैं हिंदी में ही पढ़ने का प्रयास करूँगा, अंग्रेजी में आप बगल में देखते हुए चलेंगे, ठीक है। पहला प्रश्न आपका है, सामाजिक परिवर्तन के संघर्ष सिद्धांत से कौन संबंधित है? तो जहाँ संघर्ष की बात आती है वहाँ नाम आ जाता है मार्क्स का, यानी कार्ल मार्क्स का। तो मार्क्स इज राइट आंसर. जिन्होंने सी लगा करके आए होंगे जो छात्र छात्राएं, उनको नंबर मिल जाएगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, दूसरा नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, कि पश्चिमीकरण के प्रश्न देखेंगे, पश्चिमीकरण के यानी कि which of the following is a concept of westernization बताएँ पश्चिमीकरण निम्न में से किस प्रकार की अवधारणा है? तो पश्चिमीकरण एक प्रकार की कैसी अवधारणा भाई? नैतिक रूप से तटस्थ अवधारणा है, यानी जो है मोरली जो है न्यूट्रल कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है। इसीलिए जो है पश्चिमीकरण लोग ज़्यादा इसको फॉलो करते हैं, चूँकि ये क्या है, नैतिक रूप से तटस्थ अवधारणा है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। सरल नहीं है, ना संक्षिप्त है, ना भी अवैज्ञानिक है, वैज्ञानिक है, नैतिक रूप से तटस्थ है। ज़्यादा बेटर ये होगा ऑप्शन नंबर ए, जिन्होंने ये लगाया उनको नंबर मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आप देखिएगा सभी लोग, Social change पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book Social Change? बताएँ Social change पुस्तक को लिखा किसने है भाई? तो अकबर ने लिखा है, ऑप्शन नंबर ए में दिया है, करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने ए लगाया होगा उनको नंबर मिल जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, which of the following are the patterns of social change, निम्न में से samajik parivartan ke pratiman कौन से हैं? तो रेखीय, चक्रीय, उतार चढ़ाव सभी हैं, ऑप्शन नंबर इसका डी लगा देंगे। ऑल ऑफ the above, जिन्होंने डी लगाया उनको नंबर मिलेगा। पांचवा प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा गया था भाई, देखेंगे। पांचवा प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछा गया था कि social change in modern India, इस पुस्तक के लेखक कौन है? Name of author of the book Social Change in Modern India is, बताएँ। तो Social Change in Modern India जो पुस्तक है इसके लेखक हैं कौन है? इसके लेखक हैं M N Srinivas, option number इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, छठवां नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, इतिहास कुलीन तंत्रों का कब्रिस्तान है, यह कथन किसने प्रस्तुत किया? तो यह कथन किसने कहा था? यह कथन पैरेटो का है भाई। करेक्ट आंसर क्या होगा? छठवें का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट होगा, सी ऑप्शन। पैरेटो ने कहा था कि इतिहास कुलीन तंत्रों का कब्रिस्तान है। इन सभी प्रश्नों को नोट डाउन कर लीजिएगा, आपकी परीक्षा के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आपकी परीक्षा हो चुकी है तो आपके लिए यह आंसर की है, यानी कि राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी जो है उसके लिए तो आंसर की का काम करेगा, और बाकी आने वाली जो परीक्षा होगी 3rd Semester की अन्य छात्र छात्राओं की, उनके लिए महत्वपूर्ण होगा। और जिनकी परीक्षा अभी नहीं हुई है, चाहे जिस भी विश्वविद्यालय से हैं, तो उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण यह वीडियो है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। प्रश्न आपका है कि मार्क्स के द्वारा प्रस्तुत samajik parivartan के सिद्धांत में किस मूलभूत अवधारणा का प्रयोग किया गया है? तो किस मूलभूत अवधारणा का प्रयोग किया गया भाई? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उत्पादन की शक्तियों के बारे में, फोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन। चूँकि इस पर एकाधिकार हो गया था तो इसी की अवधारणा को जो है उन्होंने दिखाने का प्रयास किया। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
आठवां प्रश्न आप देखेंगे, the book Asian drama is authored by. Asian drama पुस्तक के लेखक कौन है? तो एशियन ड्रामा पुस्तक के लेखक हैं जो है गुन्नार मिर्डल। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नौवां प्रश्न आपसे पूछा गया था, ये सब प्रश्न आपके बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं परीक्षा की दृष्टि से, इसीलिए मैं पेपर को सॉल्व करवा रहा हूँ ताकि आप आसानी से समझ सकें, ठीक है। और आपकी यूनिवर्सिटी का भी पेपर होगा तो उस पर भी मैं चर्चा करूँगा, उसको भी सॉल्व करवाने का प्रयास करूँगा। प्रश्न आपका है, सामाजिक मूल्यों के अनुसार होने वाले परिवर्तन को कहा जाता है। बताएँ, सामाजिक मूल्यों के अनुसार होने वाले परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? सामाजिक मूल्यों के अनुसार जब परिवर्तन होता है तो उसको हम क्या कहते हैं भाई? उसको प्रगति बोलते हैं, प्रोग्रेस बोल देते हैं। Option number A correct answer होगा। दसवां प्रश्न आप देखेंगे, name of the thinker presenting theory of culture lag, cultural lag is. सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत प्रस्तुत करने वाले विचारक का क्या नाम है? तो सांस्कृतिक विलंबना का जो सिद्धांत प्रस्तुत किया था अकबर ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, ग्यारहवां नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, उस कारक को इंगित कीजिए जो जनसंख्या के घनत्व को प्रभावित नहीं करता है। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा भाई? इसका बी। देखें, जलवायु जो होता है वो नहीं करता, बाकी प्रदूषण और भूमि का उपजाऊपन जहाँ होगा वहाँ जनसंख्या ज़्यादा होगी, घनत्व ज़्यादा होगा, भूमि की बनावट जहाँ होगी घनत्व ज़्यादा होगा, प्रदूषण जहाँ पर कम होगा वहाँ पर जनसंख्या कम होगी, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो जलवायु जो होता है प्रभावित उतना नहीं करता। आप अगला प्रश्न आप देखेंगे, बारह नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, अकॉर्डिंग टू मैकाइवर के अनुसार फैशन सामाजिक परिवर्तन के निम्नांकित में से किस प्रतिमान को दर्शाता है? एक मिनट, उस कारक को इंगित कीजिए जो जनसंख्या के घनत्व को प्रभावित नहीं करता। घनत्व को इसमें या तो जलवायु होगा या फिर प्रदूषण होगा, इन दोनों में से केवल एक होगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। अब देखते हैं क्या होता है आगे, यूनिवर्सिटी किस प्रकार से उस पर निर्णय लेती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बारहवां प्रश्न आपका क्या है, मैकाइवर के अनुसार फैशन सामाजिक परिवर्तन के निम्नांकित में से किस प्रतिमान को दर्शाता है? तो किसको दर्शाता है भाई? वो रेखीय परिवर्तन को दर्शाता है, लाइनर। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, तेरहवां नंबर प्रश्न देखेंगे सभी लोग। प्रश्न आपका आ चुका है कि सांस्कृतिक परिवर्तन की तुलना में सामाजिक परिवर्तन के क्षेत्र को अधिक व्यापक मानने वाले विचारक का क्या नाम है? तो इस विचारक का नाम है टालकट पार्सन्स। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, चौदहवां नंबर प्रश्न था कि भारत में होने वाला बिरसा मुंडा आंदोलन निम्नांकित में से किस विचारधारा का प्रतिनिधित्व करता है? चौदह नंबर प्रश्न बड़ा ही अच्छा प्रश्न है। तो ये मुक्ति परक विचारधारा का प्रतिनिधित्व करता है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न आप देखते हैं, पंद्रहवां नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में से samajik aandolan क्या है? एक प्रक्रिया है, samajik aandolan एक प्रक्रिया है। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। सोलहवां प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, सोलहवां प्रश्न है कि निम्नांकित में से कौन सी एक दशा bharat में सामाजिक आंदोलनों का प्रमुख परिणाम है? फटाफट से बताएंगे। तो प्रमुख परिणाम सामाजिक आंदोलनों के परिणाम स्वरूप क्या हुआ है? सामाजिक आंदोलनों के परिणाम स्वरूप क्या होता है? दुर्बल वर्गों में नेतृत्व का विकास हो सकता है। ऑप्शन नंबर इस हुआ है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। सत्रहवां प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, किसानों के खेड़ा आंदोलन का संबंध भारत के किस राज्य से है? तो खेड़ा आंदोलन का जो संबंध है वो गुजरात से है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने सी लगाया उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था अठारहवां नंबर, सामाजिक विकास के मापदंडों यथा मात्रा में वृद्धि, कार्य क्षमता, आपसी सहयोग एवं स्वतंत्रता का उल्लेख निम्न में से किसने किया है? तो किसने किया है भाई? देखिए तो इसमें राजा राम मोहन राय हैं, वो, वो कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। इसका मुझे एग्जैक्ट तो पता नहीं लगी, लेकिन अस्सी परसेंट आपका राजा राम मोहन राय को जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर इसका ए होगा। बाकी थोड़ा सा इस पर रिसर्च मैंने की नहीं है ज़्यादा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, सामाजिक परिवर्तन के उद्विकासी सिद्धांत के अग्रदूत के रूप में निम्न में से कौन जाना जाता है? सामाजिक परिवर्तन के उद्विकासी सिद्धांत के, सामाजिक परिवर्तन के उद्विकासी सिद्धांत के अग्रदूत के रूप में किसे जाना जाता है भाई? उन्नीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल Herbert Spencer, C option is right answer. सामाजिक परिवर्तन के बारे में पूछेगा तो हर्बर्ट स्पेंसर लगेगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है बीसवां नंबर, निम्न में से यह किसने कहा कि कोई भी दो समाज पूर्णतः समान नहीं है, उनकी संस्कृति समान नहीं है, कोई भी एक दूसरे का प्रतिरूप नहीं है? यह कथन किसका है भाई? इस कथन में भी देखिए थोड़ा सा इस पर रिसर्च नहीं कर पाया मैं, ठीक है, तो ये भी इसको रोके रहिएगा, बाकी मैं जैसे पता चलेगा आपको बता दूंगा, या आप में से अगर किसी को एग्जैक्ट एकदम सही पता होगा तो आप कमेंट कर दीजिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। बाकी सारे प्रश्नों के उत्तर है हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं, बस ये एक आध दो प्रश्न आपके बचे थे जिसके उत्तर नहीं थे। अगला प्रश्न आपका है, चूंकि मेरे पास समय उतना ज़्यादा था नहीं और आपको देना था, इसीलिए मैं इन प्रश्नों पर रिसर्च नहीं कर सका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एम एन श्रीनिवास ने निम्न में से किस पुस्तक में संस्कृतिकरण की अवधारणा का सूत्रपात किया है? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। तो social change in modern india में ही किया है। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न हम देखते हैं, बाईस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसने कहा कि समाज संघर्ष का चीरा हुआ सहयोग है? बहुत बढ़िया प्रश्न है, बाईस नंबर करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसको मैकाइवर पेज ने ही कहा था। मैकाइवर पेज ने कहा था कि समाज संघर्ष का चीरा हुआ सहयोग है।
अगला प्रश्न तेईस नंबर देखेंगे। तेईस नंबर प्रश्न है कि सामाजिक आंदोलनों के बारे में कौन सा एक कथन सत्य है? सामाजिक आंदोलनों के बारे में देखिए सारे कथन आपके सत्य हैं। सामाजिक आंदोलन सामूहिक प्रयास है, बिल्कुल है। सामाजिक आंदोलन संस्था नहीं होती है, प्रक्रिया होती है। सामाजिक आंदोलन समितियां भी नहीं होती हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, चौबीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, आत्मसम्मान आंदोलन निम्न में से किसने प्रारंभ किया था? आत्मसम्मान आंदोलन जो था किसने प्रारंभ किया था भाई? तो वो जो है बी रामास्वामी नायकर ने प्रारंभ किया था 1925 ईस्वी में, तमिलनाडु में प्रारंभ किया था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, 25 नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, निम्न में से कौन महिला आंदोलनों की संस्थापक मानी जाती हैं? बताएं। 25 का करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? तो मैरी वोल्टेनक्राफ्ट, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। ये महिला आंदोलनों की संस्थापक मानी जाती हैं। अगला प्रश्न आप देखेंगे, 26 नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, सामाजिक, बताएं फटाफट से करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। सामाजिक संबंधों में होने वाले परिवर्तन को हम सामाजिक परिवर्तन कहते हैं, या कथन किसका है? फटाफट से बताएंगे। 26 का करेक्ट आंसर क्या होगा? 26 नंबर का इसका करेक्ट आंसर होगा option number B, MacIver Page ने कहा था कि जब सामाजिक संबंधों में परिवर्तन होता है तो उसको ही हम सामाजिक परिवर्तन कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लगातार पूछा जाता है। अधिकतर प्रश्न इनमें से जो है मेरे द्वारा बताए गए मॉडल पेपर से ही आए हैं। अगर आपने मॉडल पेपर मेरे दोनों मॉडल पेपर देखे होंगे तो लगभग आपका पेपर बढ़िया से हो जाता। अगला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित में से कौन सी सामाजिक परिवर्तन की विशेषता है? बताएं। सामाजिक प्रकृति, सार्वभौमिक तथ्य, निरंतर प्रक्रिया, सभी। ऑप्शन नंबर इसका डी लगा देंगे, ऑल ऑफ the above. अट्ठाईस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था कि सामाजिक परिवर्तन के तीन प्रतिमानों का उल्लेख कीजिए, मतलब किसने किया है। सामाजिक परिवर्तन के जो तीन प्रतिमान है इसका उल्लेख मैकाइवर पेज ने किया है। Option number D correct answer होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, उनतीस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है स्क्रीन पर कि डार्विन ने सामाजिक परिवर्तन के निम्न में से किस कारक को उत्तरदायी माना है? तो डार्विन ने सामाजिक परिवर्तन के जैविकीय कारकों को उत्तरदायी माना है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, बायोलॉजिकल फैक्टर। नेक्स्ट प्रश्न आप देखेंगे, तीसवा नंबर प्रश्न आपका आ चुका है स्क्रीन पर कि एक निश्चित दिशा में होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं? तो एक निश्चित दिशा में होने वाले परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? एक निश्चित दिशा में होने वाले परिवर्तन को हम उद्विकास कहते हैं। क्या बोलते हैं? उद्विकास बोलते हैं। जब एक निश्चित दिशा में परिवर्तन होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको उद्विकास बोलते हैं। तो तीसरे करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर इसका ए होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न इकतीस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, प्रगति का अर्थ अच्छाई के लिए होने वाला परिवर्तन है जिसमें मूल निर्धारण पाया जाता है, यह कथन किसका है? बताएं फटाफट से बताने का प्रयास करें, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा?
अगला प्रश्न देखिए, प्रगति का अर्थ अच्छाई के लिए होने वाला परिवर्तन है जिसमें मूल्य निर्धारण पाया जाता है, या कथन किसका है? यह कथन किसने कहा था? यह कथन है आगबर्न और निमकाफ का। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, बत्तीस नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, उद्विकास की अवधारणा सर्वप्रथम किसने दी थी? तो उद्विकास की अवधारणा जो दी थी सबसे पहले वो चार्ल्स डार्विन ने दी थी, ये बात ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। तैंतीस नंबर प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, माल्थस का सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो माल्थस का सामाजिक परिवर्तन का जो सिद्धांत है वो जनसंख्या से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा तैंतीस का। अगला प्रश्न आपका आ चुका है स्क्रीन पर, चौंतीस नंबर प्रश्न देखेंगे सभी लोग। चौंतीस नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है कि सामाजिक परिवर्तन के आर्थिक सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया है? तो सामाजिक परिवर्तन का जो आर्थिक सिद्धांत है उसको जो है प्रतिपादित करने वाले विद्वान है कार्ल मार्क्स। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है आपका पैंतीस नंबर प्रश्न देखेंगे, अभिजात वर्ग के परिभ्रमण का सिद्धांत किसने दिया? तो अभिजात वर्ग के परिभ्रमण का सिद्धांत दिया था वी पैरेटो ने। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न आप देखेंगे, इन प्रश्नों को एकदम से ध्यान से लिख लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, निम्नांकित में से या निम्नलिखित में से कौन प्रौद्योगिकी निर्धारणवादी है, बताएँ। छत्तीस नंबर करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B T Veblen. Option number इसका बी करेक्ट आंसर होगा, ये प्रौद्योगिकी निर्धारणवादी हैं। अगला प्रश्न आपका सैंतीस नंबर है, आ चुका है कि सांस्कृतिक मतलब सामाजिक सांस्कृतिक गतिशीलता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? फटाफट से बताने का प्रयास करें, करेक्ट आंसर क्या होगा। सैंतीस नंबर प्रश्न आपका पूछा जा रहा है कि सामाजिक सांस्कृतिक गतिशीलता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो किसने किया था? पेट्रिम सोरोकिन ने। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, अड़तीस नंबर देखेंगे। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि संस्कृति को भौतिक और अभौतिक संस्कृति में किसने वर्गीकृत किया? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे, अंग्रेजी में आप देख सकते हैं। तो संस्कृति को भौतिक और अभौतिक संस्कृति में किसने वर्गीकृत किया भाई, किसने किया? तो आगबर्न ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखते हैं, उनतालीस नंबर प्रश्न है, पेट्रिम सोरोकिन ने के अनुसार संस्कृति कितने प्रकार की होती है? तो कितने प्रकार की होती है भाई? तीन प्रकार की होती है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। उनतालीस का ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। चालीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, social change in modern India, इस पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक कौन है भाई? चालीस नंबर पुस्तक के लेखक कौन है? तो एम एन श्रीनिवास हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। Social change in modern India बहुत फेमस पुस्तक है, लगातार परीक्षा में ऐसे प्रश्न आते हैं।
अगला प्रश्न आपका था, पूछा गया था कि इंडिया चेंजिंग विलेज पुस्तक किसने लिखी है? तो इंडियन चे, इंडियाज चेंजिंग विलेज पुस्तक जो लिखने वाले विद्वान हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है S C Dubey. Option number इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। बयालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था कि निम्न में से किसने भारतीय परंपराओं के आधुनिकीकरण का विश्लेषण किया है? तो भारतीय परंपराओं के आधुनिकीकरण का विश्लेषण जो किया है उनका नाम है योगेंद्र सिंह। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। ओके, जिन्होंने बी लगा उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, तैंतालीस नंबर प्रश्न है, सार्वभौमिकरण व स्थानीकरण की अवधारणा किसने दी? तो सार्वभौमिकरण और आ, क्या बोलते हैं स्थानीकरण की अवधारणा दी थी, किसने दी थी भाई? तो मैकी मैरियट ने दी है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। तिरालीस का डी लगा दीजिएगा। चौवालीस नंबर प्रश्न आपका पूछा गया था आपकी परीक्षा में कि निम्नलिखित में से कौन सामाजिक परिवर्तन के रेखीय सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो कौन नहीं है भाई? कौन नहीं है? स्पेंगलर नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, जो है प्रश्न आपका आ चुका है, which of the which one of the following is a characteristics of social movement. निम्नलिखित में से कौन सी samajik aandolan की विशेषता है? परिवर्तन, निश्चित लक्ष्य, प्रतिरोध, ये सब है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, छियालीस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है। छियालीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा samajik aandolan के लिए आवश्यक संसाधन है? भौतिक संसाधन, मानव संसाधन, सांस्कृतिक और सामाजिक संसाधन, ये सब जो हैं samajik aandolan की आवश्यक संसाधन है। ऑप्शन डी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर प्रश्न देखेंगे, एक samajik aandolan समाज के किसी भाग द्वारा समाज में आंशिक या पूर्ण परिवर्तन लाने के लिए जाना जाने वाला संगठित प्रयत्न होता है। यह कथन किसका है? यह कथन किसका था भाई? यह कथन किसका है? यह कथन आपका है हर्बर्ट ब्लूमर का। ऑप्शन नंबर डी लगा लीजिएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, अड़तालीस नंबर प्रश्न देखेंगे। प्रश्न अच्छा है, सोशल मूवमेंट्स इन इंडिया इस पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of social movement in India? फटाफट से बताएंगे। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा भाई? तो इसका आंसर होगा एम एम ए जो है M S A Rao. Option number इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है उनचास नंबर प्रश्न देखेंगे, किसने कहा कि पूंजीवादी, उनचास का करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? किसने कहा कि पूंजीवादी समाज में मनुष्य द्वारा मनुष्य का शोषण करना श्रमिक आंदोलन का प्रमुख कारण है? ये कहा था कार्ल मार्क्स ने। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। पचासवां प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, प्रश्न है कि ब्रह्म समाज, आर्य समाज किस प्रकार के सामाजिक आंदोलनों से संबंधित हैं? फटाफट से बताएंगे करेक्ट आंसर इसका क्या होगा भाई? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ये सब सुधारवादी आंदोलन है, चाहे ब्रह्म समाज की बात की जाए चाहे आर्य समाज की बात की जाए। अगला प्रश्न आप देखेंगे, इक्यावन नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, बिरसा मुंडा आंदोलन भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो बिरसा मुंडा आंदोलन जो है ये झारखंड और बिहार से रिलेटेड है। किससे भाई?
तो ये झारखंड से रिलेटेड है। किससे? झारखंड से। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न बावन नंबर आपका प्रश्न आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सा एक समाज सुधारक आर्य मतलब की समाज सुधारक आर्य समाज से संबंधित है? तो आर्य समाज की स्थापना मतलब कौन की है ये पूछ रहे हैं। दयानंद सरस्वती, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखते हैं, तिरपन नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कृषक आंदोलन नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन सा एक कृषक आंदोलन नहीं है भाई? गंगा बचाओ आंदोलन कृषक आंदोलन नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखते हैं, चौवन नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन महिलाओं द्वारा शुरू किया गया? तो कौन सा आंदोलन महिलाओं द्वारा शुरू किया गया था भाई? चिपको आंदोलन। आपको पता होगा कि चिपको आंदोलन जो है सुंदरलाल बहुगुणा का नाम आपने सुना है, तो बाद में आए थे, उनसे पहले चंडी प्रसाद भट्ट और गौरा देवी ने शुरू कर दिया था। तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, महिलाओं द्वारा शुरू किया गया था। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न पचपन नंबर आपका प्रश्न आ चुका है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर होगा मेधा पाटेकर, ठीक है, मेधा पाटेकर, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नर्मदा बचाओ आंदोलन का नेतृत्व किसने किया भाई? तो मेध, मेधा पाटेकर ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। छप्पन नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि चिपको आंदोलन किस राज्य से प्रारंभ हुआ था? तो उत्तराखंड से। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, उत्तराखंड। अगला प्रश्न है सत्तावन नंबर, प्रगति वह जो मानवीय सुख में वृद्धि करती है, यह कथन किसका है भाई? यह कथन किसका है? तो लेस्टर वार्ड महोदय का कथन है। लेस्टर वार्ड ने वार्ड ने कहा कि प्रगति वह होती है जो मानवीय सुखों में वृद्धि करती है। तो क्या होगा? Option number D correct answer, Lester Ward. अट्ठावन नंबर आप प्रश्न देखेंगे, निम्न में से निम्न में से आधुनिकीकरण की विशेषता कौन सी है? देखिए तार्किक बुद्धिवाद, साक्षरता में वृद्धि, प्रौद्योगिकी का अनुप्रयोग, ये सब है। ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, मैं तीव्र गति से इसलिए इसलिए बढ़ रहा हूँ चूँकि समय बहुत कम है हमारे पास, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, सामाजिक परिवर्तन का अर्थ सामाजिक संगठन अर्थात समाज के ढांचे और कार्यों से उत्पन्न होने वाले परिवर्तन से है, यह कथन किसका है? उनसठ नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल डेविस महोदय का कथन है, ऑप्शन नंबर डी में दिए हैं, करेक्ट आंसर होगा डेविस। अगला प्रश्न आप देखेंगे, साठ नंबर पूछा गया था, साठ नंबर आपसे प्रश्न पूछा गया था कि निम्न में से सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय सिद्धांत के समर्थक हैं, फटाफट से बताएंगे। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा भाई? तो option number C Pitirim Sorokin जो है ये ये सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय सिद्धांत के समर्थक हैं। अगला प्रश्न आप देखेंगे, इकसठ नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, सामाजिक परिवर्तन की व्याख्या के संदर्भ में विश्व की आठ सभ्यताओं का अध्ययन किसने किया? थोड़ा सा इसमें भी मुझे डाउट है, इसीलिए मैं इसको नहीं बता रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, बाकी सारे प्रश्न आपके मैंने लगभग बता ही दिए हैं, मतलब दो तीन प्रश्न आपके बचे हुए हैं जिनके आंसर मैंने नहीं बताए हैं। ओके, अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा सामाजिक परिवर्तन का जननांकिकीय कारक है? फटाफट से बताएंगे। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? तो आप्रवास और उत्प्रवास, ठीक है। आप्रवास उत्प्रवास जो होता है, या तो कोई जनसंख्या आकर के आपके यहाँ पर बस जाएगी तो अपनी संस्कृति देगी, या फिर अगर आप कहीं पर जाएंगे तो वहाँ से सीख करके आएंगे, तो ये आप्रवास और उत्प्रवास। आप्रवास माने आ करके जब लोग बसें, उत्प्रवास मतलब जब जाएँ आप कहीं पर। आगे बढ़ते हैं, तो ये ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। सामाजिक परिवर्तन का जननांकिकीय कारक जो है आप्रवास और उत्प्रवास है। मैंने बताया भी था जब वीडियो पढ़ा रहा था बोर्ड पर ही। अगला प्रश्न, देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करना क्या कहलाता है? तो इसी को वैश्वीकरण कहते हैं, ग्लोबलाइजेशन। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा तिरसठ का। अगला प्रश्न आपका आ चुका है चौंसठ नंबर, देखेंगे सभी लोग प्रश्न। चौंसठ नंबर प्रश्न आपका आ चुका है भाई, सभी लोग देखेंगे। एक बार वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिए जितने भी लोग देख रहे हो। चले चौंसठ नंबर आपका प्रश्न आ चुका है, निम्न में से सामाजिक परिवर्तन का अवरोधक कारक नहीं है। अवरोधक कारक नहीं है कौन सा भाई? परंपरा के प्रति उदा, उदासीनता होगी तो सामाजिक परिवर्तन करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर आप जड़ हैं, अज्ञान है, निहित आपका स्वार्थ आप देख रहे हैं, तो फिर सामाजिक परिवर्तन के आप अवरोध में खड़े होंगे, सामाजिक परिवर्तन का आप विरोध करेंगे। तो ऑप्शन नंबर इसका सी लगा देंगे, जिन्होंने सी लगा उनको नंबर मिलेगा। पैंसठ नंबर प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे। प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से उद्विकास का स्वरूप कौन सा है? देखिए उद्विकास का स्वरूप समरेखीय है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है छियासठ नंबर पर, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने करी थी? तो सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने करी थी भाई? सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने करी थी, ऑप्शन नंबर इसका ए लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न है सड़सठ नंबर प्रश्न आ चुका है, गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित किसान आंदोलन कौन सा है? बताएंगे। तो गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित जो किसान आंदोलन है वो है भू आंदोलन, भूदान आंदोलन। कौन सा है? भूदान आंदोलन, विनोबा भावे के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न आपका है अड़सठ number, social and cultural dynamics पुस्तक किसने लिखी है? तो इस पुस्तक के लेखक जो है वो है Pitirim Sorokin, option number C लगा दीजिएगा। सोशल एंड कल्चरल डायनामिक्स इस पुस्तक को किसने लिखा है भाई? पिट्रिम सोरोकिन। उनहत्तर नंबर प्रश्न है, सिद्धू और कान्हू के नाम निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित है भाई? तो ये प्रश्न भी मैंने आपको बार बार बताया था, तो ये ये संथाल विद्रोह से रिलेटेड है। ओके, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। सत्तर नंबर प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी आपके उन्नीस सौ बानबे ईस्वी में इकतीस जनवरी को। ठीक है, श्रीमती जानकी पटनायक इसकी अध्यक्ष थी पहली। अगला प्रश्न आप देखेंगे इकहत्तर नंबर प्रश्न है, लौकिकीकरण शब्द का अर्थ है जिसे पहले धार्मिक माना जाता था उसे अब उसे अब वैसा नहीं माना जाता है, यह कथन किसका है? लौकिकीकरण का यही अर्थ है, तो यह कथन कहा था श्रीनिवास ने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
बहत्तर नंबर प्रश्न है, स्वतंत्र भारत में पहला कारखाना अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो स्वतंत्र भारत की बात कर रहा है, स्वतंत्र भारत में जो पहला कारखाना अधिनियम वर्ष पारित मतलब कि अधिनियम जो पारित हुआ था वो 1948 में पारित हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा बहत्तर का। अगला प्रश्न तिहत्तर नंबर देखेंगे, चिपको आंदोलन उदाहरण है। चिपको आंदोलन जो है ये इकोलॉजिकल है, यानी पारिस्थितिकीय है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, चौहत्तर नंबर प्रश्न था कि अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब हुई थी? तो अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना 1936 में हुई थी। कब? 1936 ईस्वी में हुई थी, ठीक है, स्वामी सहजानंद सरस्वती के नेतृत्व में। अगला प्रश्न आपका आ चुका है पचहत्तर नंबर और लास्ट प्रश्न इस Question paper का, संरचनात्मक तनाव। संरचनात्मक तनाव सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? फटाफट से बताने का प्रयास करें, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? संरचनात्मक तनाव सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो संरचनात्मक तनाव सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं उनका नाम क्या है भाई? उनका नाम है आपका नील स्मेल्सर। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। ओके, कॉपी लिखने को लेकर के एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दी, तो जिन्होंने नहीं देखा है वो जा कर के देख लीजिएगा, सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी, कैसे कॉपी लिखनी है, किस प्रकार से लिखनी है, ठीक है, कितने प्रश्न करने होते हैं और उन प्रश्नों का उत्तर कैसे लिखना है, सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं, आप लोग देख लीजिएगा। बाकी और तमाम सारे सब्जेक्ट के Question paper को मैंने सॉल्व करवा दिया लगभग सारे के सारे को, तो आप आसानी से जितने भी Question paper हैं आप देख लीजिएगा उनको जा कर के। हर एक यूनिवर्सिटीज़ के छात्र छात्राओं के लिए यह Question paper बहुत इंपॉर्टेंट होगा, इसीलिए तो आप इस जो है वीडियो को तीन से चार बार देखिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने समस्त दोस्तों के पास। एक बार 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 मैं बोल रहा हूँ, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बहुत मेहनत पड़ती है और तबीयत मेरी ख़राब है फिर भी मैं आप लोगों के लिए लाइव आया मतलब पढ़ाने के लिए, ताकि आप आसानी से इन प्रश्नों के उत्तर को जान सकें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। ओके, तो आप इस वीडियो को सभी दोस्तों के पास शेयर करेंगे और वीडियो को लाइक करेंगे। आपके घर में जितने फ़ोन हैं सभी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ओके, चले फिर, okay, good night all of you, सभी लोग गुड नाइट। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। Good night all of you.